पानी की टंकी में जाल का सरिया कैसे बांधा गया है ये साइड पर आज की वीडियो में ये देखेंगे और कितना सरिया लग गया है इस डिज़ाइन के हिसाब से बंधवाने पर ये भी देखेंगे। ये जो आपको दिखाई दे रही है टंकी, इसमें चार इंची की वाल की चिनाई हुई भी है चारों तरफ। इसमें अभी चार इंची की पर्दी और भराई है आठ इंची की चारों तरफ से। इसका जो साइज़ था चौड़ाई में पाँच फीट है और लंबाई में नौ फीट है अंदर अंदर टंकी का साइज़ दोस्तों। तो इसमें जो सरिया बांधेंगे वो खड़े दाव में दस एमएम का सरिया बांधेंगे और बांधी के हिसाब से जो सरिया बांधेंगे वो आठ एमएम का सरिया बांधेंगे। ढाई सूत का वो तीन सूत का सरिया लगाएंगे दोस्तों टंकी में। जो पाँच फीट जो चौड़ाई में थे उसके जो सरिये की जो कटिंग करी थी वो दस फीट के सरिये कटिंग करी थी दोस्तों। दस फीट के जो सरिये की जो कटिंग करी है ये जो आपको दिखाई दे रहा है इसको तीन फुट तीन इंच पे से एल लगा देंगे दोस्तों। सब सरिये को तीन फुट तीन इंच पे से एल लगा देंगे। और जो लंबाई में नौ फीट थी तो इसके सरिये की कटिंग जो करी है वो तेरह फीट के सरिये की कटिंग करी है और इसको पाँच फीट छः इंच पे से एल लगा देंगे इसको। तो इसका जाल का सरिया हो जाएगा नीचे की जाल का पर्दी का। और ये जो पर्दी है इसमें जो बांदी का जो सरिया बांधेंगे वो आठ एमएम का सरिया बांधेंगे। ये वाला दाव में जो पाँच फीट है उसके सरिये कटिंग छः फीट के करी है और एक फीट का एल लगा देंगे। और जो लंबाई में नौ फीट था उसके सरिये कटिंग दस फीट की करी है आठ एमएम के सरिये की और एक फीट इसमें भी एल लगा देंगे दोस्तों ये। उसके बाद में दोस्तों पूरे जाल का सरिया बांध देंगे। तो ये जो जाल का सरिया बंधा हुआ दिखाई दे रहा है आपको, ये पूरा बन गया दोस्तों। दस फीट की जो सरिया काटे थे उसको जो सरिया चलाए थे वो यहाँ से लेकर नीचे से यहाँ तक काटे थे और नीचे की तरफ इसको एल लगा दिए थे तीन फीट तीन इंच पीछे हुए दोस्तों, बीच में जॉइंट कर दिए। दोनों तरफ से ऐसे ही लगाए थे तीन फुट तीन इंच पे से एल। और ये जो लंबाई में थे वो पाँच फीट छः इंच पे एल लगाए थे दोनों तरफ से, तो बीच में पूरा जॉइंट हो गया दोस्तों इसका दस एमएम के सरिये में। और जो बांधी के हिसाब से जो सरिया बांधे थे वो एट एमएम का सरिया बांधे थे ढाई सूत का, और इसको भी सात इंच की दूरी के हिसाब से बांध दिए थे दोस्तों इसमें। और इसका जो जॉइंट रखे थे वो चारों तरफ काट कोने में इसके जॉइंट रख दिए थे, एक एक गेल चारों तरफ आए थे दोस्तों इसमें। तो इस हिसाब से टंकी का सरिया बांधे थे। टंकी की जो जाल की जो दूरी रखी थी वो दस एमएम के सरिये की छः इंच की दूरी रखी थी खड़े वाले दाव में, और जो बांधी के हिसाब से जो दूरी रखी थी उसकी सात इंच की दूरी रखी थी। छः इंच सात इंच की दूरी के हिसाब से टंकी की जाल का सरिया बांधे। तो इसमें सरिया कितना लग गया है इसमें 10 एम mm के जो सरिये लगे हैं तीन सूत वाले, वो सत्रह छड़ सरिये लगे हैं दोस्तों। सत्रह छड़ का 125 किलो वेट हो गया है और ग्यारह छड़ सरिये लगे इसमें आठ एम mm के बारह मीटर वाले, ढाई सूत वाले, ग्यारह छड़ का बावन किलो वेट हो गया है। टोटल एक सौ सतहत्तर किलो सरिया लग गया दोस्तों ये टंकी में, पाँच बाई नौ की टंकी में। इसमें एक ट्रैक्टर के लगभग पानी आ जाएगा, एक ट्राली जो आती है वो। और इसमें तीन किलो सरिया बांधने के तार लग गए हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए।